ये मैं आई हूँ एक्सप्लोर करने हनोई का वॉकिंग स्ट्रीट। ये थोड़े से बैक साइड में हूँ मैं अभी और आपको थोड़ा सा दिखाने की कोशिश कर रही हूँ क्योंकि मोस्टली लोग जिन्होंने कभी विज़िट नहीं किया है वियतनाम या थाईलैंड, साउथ ईस्ट एशिया, और अगर थाईलैंड विज़िट किया है और वियतनाम को आ, उसी तरीके से ले रहे हैं या जिनका कभी पासपोर्ट तक नहीं बना, जिन्होंने कभी विज़िट नहीं किया, सिर्फ गूगल पे देख के जो लोग कमेंट्स करते हैं उनके लिए मैं एक्चुअली ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ। और कि क्या होता है बेसिकली वॉकिंग स्ट्रीट में क्या हो रहा होता है वो दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। और ये लोग कौन हैं, ये जो वॉकिंग स्ट्रीट में बैठे हैं ये टूरिस्ट हैं या सारी प्रोस्टिट्यूट्स हैं, ये क्या है, ये उन चीज़ों को दिखा रही हूँ और बता रही हूँ। ये जो है आपको अप्रोच सिर्फ़ और सिर्फ आपने जो है शॉप पर या फिर आपका जो बार है वहाँ पर पीने के लिए, ड्रिंक के लिए आपको ऑफ़र करते हैं। यहाँ पर यहाँ पर थाईलैंड वाला सिस्टम नहीं है जहाँ आपको मसाज के लिए या इसके लिए उसके लिए आपको लोग अप्रोच कर रहे हैं। वो बस आप वहाँ जाके जो है उनके बार में बाहर जाके बैठ जाइए और जो बियर होगी आपकी वो अगर इलेवन थाउजेंड की या फिफ्टीन थाउजेंड की है तो वो ट्वेंटी फाइव या थर्टी थाउजेंड की या मैक्सिमम फिफ्टी थाउजेंड की आपको मिल जाएगी। तो ये बियर आप वहाँ जाके पिएँ या फिर कोई अगर सी फूड या जो भी आप नॉनवेज खाते हैं वो जाके ऑर्डर कर लें कुछ खाने के लिए। ये उस चीज़ के लिए आपको अप्रोच कर रहे हैं। और ऐसा नहीं है कि यहाँ पे आपको एजेंट्स नहीं मिलेंगे या फिर आपको Prostitution के लिए लड़कियाँ नहीं मिल जाएंगी, सब मिल जाएगा, बट हर कोई उन चीज़ों को अफोर्ड नहीं कर सकता। इसका मतलब मीनिंग ये नहीं है लेकिन कि Prostitution हो रहा है और उसको हर कोई अफोर्ड कर सकता है, चाहे वो दिल्ली में हो, चाहे वियतनाम में हो या दुनिया के किसी भी कोने में हो। प्रोस्टिट्यूट्स हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि हर कोई अफोर्ड कर सकता है। और फिर भी ये तो अब्रॉड में है, अब वियतनाम में है, थोड़ा सा हो ची मिन्ह से थोड़ा सा अलग हट के एक्सपीरियंस है यहाँ पे। यहाँ पे कोई बार डांसर मुझे नहीं दिखी है और मोस्टली जो है यहाँ पे टूरिस्ट हैं, वियतनामीज़ हैं और इंडियंस हैं काफ़ी सारे, जो अपने कंपेनियन, अपने पार्टनर के साथ यहाँ पे विज़िट करते हैं और अपनी गर्लफ्रेंड्स के साथ आ, होते हैं। और गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड मैं आपको दोनों ही बता दूं, होमोसेक्सुअल मोस्टली सिंगल्स जो यहाँ पे लड़कियाँ एक साथ हैं या लड़के एक साथ आए हुए हैं, it doesn't mean कि वो अपने वो उनके बीच में कोई रिलेशन नहीं है। अब वो टाइम चला गया जहाँ एक लड़का और लड़की को साथ में देख के लोग सोचते थे कि हाँ एक्चुअल अब कुछ इनके बीच में होगा, अब ऐसा नहीं है।
जिन लोगों ने भी एक्सप्लोर कर रखा है, चाहे वो अपना देश हो, चाहे वो इंडिया हो या पाकिस्तान हो या बांग्लादेश हो, अगर आपने कभी पैसे स्पेंड किए हैं, दुनिया घूमी है, अपने लिए आप जिए हो, थोड़ा सा एक्सप्लोर करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि लड़का और लड़की साथ में बैठे हैं, वो रिलेशनशिप नहीं वर्क करता। मैंने जितने भी यहाँ क्लब्स एक्सप्लोर किए हैं, वहाँ सारे होमोसेक्सुअल थे, जहाँ सारी लड़कियाँ, सारे लड़के, और ये मेरा फ़र्स्ट टाइम का एक्सपीरियंस नहीं है, मैं इतने टाइम से एक्सप्लोर कर रही हूँ और मैं यही देख रही हूँ। और ये नहीं है कि ये चीज़ें इंडिया में नहीं हैं, बस आपके घर में नहीं पता, वो एक अलग कंसर्न है। बाकी इंडिया में भी सेम यही चीज़ है और लीगल है वहाँ पर भी और यहाँ पर भी। तो वही चीज़ें हैं कि मैंने काफ़ी सारे लोगों को ऐसा देखा अपनी आँखों के सामने, काफ़ी टाइम, काफ़ी बार देखा है एक्चुअली, बट उन लोगों को उन मोमेंट पे मैं एक्चुअली कई बार मैं ड्रिंक कर रही थी या मैं डांस कर रही थी, और कैप्चर करना अच्छी बात भी नहीं है, तो जस्ट मैं आपको बता रही हूँ, और इसमें कोई गलत बात भी नहीं है, क्योंकि किसी की लाइफ स्पॉइल करने से बेटर ये है कि आप जिस जिन्हें भी पसंद करते हैं आप उनके साथ लिव इन में रहें या मैरिज करके रहें, जैसे आपको ठीक लगे। अब तो मैरिज का कॉन्सेप्ट फॉर एवर के लिए ख़त्म हो चुका है, सिर्फ एक लिव इन रिलेशनशिप वर्क करता है, जिसे आप एक लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये मोस्टली लोग जो भी ज्ञान देते हैं बिना यहाँ विज़िट करे कि अरे आप वियतनाम में रहते हो तो आप भी ऐसे या वैसे, आप कभी भी एक वियतनामीज़ लड़की को, जो वियतनामीज़ लड़की से आप कभी भी इंडियन लड़की को कंपेयर ना करें। उनको ऐसे लगता है किसी भी वियतनामी लड़की के साथ आप किसी भी तरीके से बात कर लेंगे तो वो आपको जवाब नहीं देगी। तो उसी तरीके से अगर वहाँ पे अगर कोई और इंडियन लड़की रह रही होगी तो उससे भी आप उसी तरीके से गंदे तरीके से बात कर सकते हैं, वल्गर तरीके से। तो इस तरीके से जितने भी इंडियन लोग बात करते हैं उनको मैं बताना चाहती हूँ कि वियतनामीज़ में लैंग्वेज बैरियर तो है ही है, और मोस्टली वो पार्टनर्स काफ़ी चेंज करती हैं, तो वो इतनी यूज टू हो जाती हैं बात करने की कि वो आंसर नहीं करती है आपको। बट आप इंडियन लड़की के बारे में अगर आप ऐसे कहेंगे तो आपको अच्छा खासा जवाब मिल जाएगा अगर आप कंपेयर करेंगे वियतनामीज़ लड़की के साथ। तो तो सोच समझ के जवाब देना चाहिए और बोलना चाहिए सामने वाले को। और यहाँ सारे जो हैं टूरिस्ट हैं, हो सकता है यहाँ पे काफ़ी टाइम से जो लोग काम करते हैं वो भी वीकेंड पे एंजॉय करने आते हैं, Friday to Sunday walking street में।
मोस्टली जिन लोगों ने भी विज़िट नहीं किया है वो लोग सोचते हैं कि यार किसी छोटी उम्र की लड़की के साथ अगर आप रिलेशनशिप में जाएंगे तो वो वर्जन होगी, वर्जन नहीं होता। कोई लड़की नहीं मिलेगी आपको। और छोटी से छोटी लड़की यहाँ पे मैरिज मैटर नहीं करती है, मैरिड नहीं होती हैं लड़कियाँ, बट इनके जो हैं अलग अलग पार्टनर से बच्चे होते हैं, अनमैरिड होती हैं, ये लिव इन रिलेशनशिप में होती हैं। वीडियो करती हूँ यहीं पर एंड और मिलती हूँ मैं आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए एंड वीडियो पे कमेंट करके बताइए आपको ये मेरा वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching my video. Bye bye, good night.